क्या ईरान में कुछ बड़ा होने वाला है? आखिर ऐसा हम क्यों कह रहे हैं? पूरा वीडियो जरूर देखिए। ये है ईरान के नए राष्ट्रपति, नाम है मसूद पेज़ेश्कियन, पेशे से हार्ट सर्जन, लेकिन इराक से युद्ध में सैनिक और डॉक्टर दोनों भूमिकाएं एक साथ निभा चुके हैं और अब ईरान के सर्वोच्च पद पर काबिज हैं। हालांकि यहां तक पहुंचना इतना आसान नहीं रहा। एक नहीं दो बार राष्ट्रपति चुनाव हारे, लेकिन अपनी सुधारवादी नेता की छवि के लिए पूरे देश में मशहूर हैं। उनहत्तर साल के पेज़ेश्कियन के जीवन का सीवी काफी उतार चढ़ाव वाला रहा, लेकिन आज इनके नाम की चर्चा क्यों? दरअसल पेज़ेश्कियन इब्राहिम रईसी की मौत के बाद हाल ही में ईरान के नए राष्ट्रपति बने हैं, जिसके बाद पेज़ेश्कियन ने संसद में अपनी कैबिनेट पेश कर दी है, जिसमें उन्होंने ऐसे लोगों को जगह दी है जिससे जाहिर हो रहा है कि आने वाले दिनों में ईरान में वो होने वाला है जो इस्लामिक क्रांति के बाद कभी नहीं हुआ। अगर रिपोर्ट की माने तो सुधारवादी कहे जाने वाले पेज़ेश्कियन ने अपने मंत्रिमंडल में उन्नीस लोगों को जगह दी है, जिसमें हार्ड लाइनर्स का बोलबाला है। उनके मंत्रिमंडल में दो चेहरे ऐसे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया को चौंका दिया है। पहला नाम है Abbas Araghchi का और दूसरा नाम है पूर्व परमाणु वार्ताकार। पेज़ेश्कियन ने अराघची को देश का नया विदेश मंत्री बनाने का प्रस्ताव रखा और दूसरा नाम किसी पुरुष नहीं बल्कि एक महिला का है, जिसका नाम है Farzaneh Sadegh. सादेक का नाम सड़क और आवास मंत्री के तौर पर संसद में पेश किया गया। अगर गार्जियन काउंसिल पेज़ेश्कियन के मंत्रिमंडल के प्रस्ताव को मंजूर करता है तो Farzaneh Sadegh एक दशक से भी ज्यादा समय बाद ईरान की पहली महिला मंत्री होंगी, जबकि ईरान के इतिहास की दूसरी महिला मंत्री होंगी। इससे पहले दो हज़ार नौ में Marzieh Vahid Dastjerdi को स्वास्थ्य मंत्री बनाया गया था। अब सवाल यह है कि पेज़ेश्कियन ने विदेश मंत्री के लिए Abbas Araghchi का नाम क्यों पेश किया? दरअसल दो हज़ार पंद्रह में परमाणु समझौते के लिए बनी टीम के वो मेंबर थे। इसी कमेटी ने दो हज़ार पंद्रह में विश्व शक्तियों के साथ परमाणु समझौता किया था। इस समझौते के बाद ईरान को प्रतिबंधों से छूट मिली थी। बदले में ईरान ने अपने परमाणु कार्यक्रम को सीमित कर लिया। दो हज़ार अठारह में अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका को इस समझौते से बाहर कर लिया था और ईरान पर और ज्यादा प्रतिबंध लगा दिए थे। पेज़ेश्कियन अपने चुनाव प्रचार के दौरान उन्होंने कहा था कि वो परमाणु समझौते को पुनर्जीवित करने की कोशिश करेंगे। अराघची के विदेश मंत्री बनाए जाने से ये जाहिर होता है कि पेज़ेश्कियन ईरान में आर्थिक सुधारों को लेकर कितने संजीदा हैं। अब दूसरा सवाल ये है कि आखिर पेज़ेश्कियन ने सड़क और आवास मंत्री के लिए Farzaneh Sadegh को ही क्यों चुना? तो वजह है, पहली वजह सैंतालीस साल की सादेक हाल ही में इसी मंत्रालय की डायरेक्टर हैं और वे इस काम को अच्छी तरह से समझती भी हैं। और दूसरी वजह है ईरान सरकार पर लगे महिला विरोधी आरोपों को हटाना।
दरअसल पिछले दिनों ईरान में हिजाब को लेकर जमकर प्रदर्शन हुआ, जिसमें मसीहा अमीनी नाम की महिला के बाद तूल पकड़ा इस मुद्दे ने। जगह जगह महिलाएं सड़कों पर उतर आईं, हिजाब के खिलाफ आंदोलन छिड़ गई। ऐसे में पेज़ेश्कियन सरकार महिला विरोधी का टैग हटाना चाहती है और अपनी सुधारवादी नेता वाली छवि को बरकरार रखना चाहती है। एक महिला को मंत्रिमंडल में जगह देने से पेज़ेश्कियन ये भी साबित करना चाहते हैं कि उनकी सरकार हार्ड लाइनर विचारधारा से प्रभावित बिल्कुल नहीं है। हालांकि कैबिनेट में एक नाम और चर्चा में है और वो है पायलट जनरल अजीज नसीर जादेह, जिन्हें ईरान का रक्षा मंत्री नियुक्त किया गया है। नसीर जादेह 2018 से 2021 तक ईरानी एयरफोर्स के चीफ रह चुके हैं। ईरान में पहली बार होगा जब ईरानी एयरफोर्स का कोई पायलट रक्षा मंत्रालय का नेतृत्व करेगा। इन सब के बावजूद पेज़ेश्कियन के कैबिनेट को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं, उन पर वादे पूरे नहीं करने का आरोप लग रहा है। दरअसल पेज़ेश्कियन के चुने गए 19 मंत्रियों में अल्पसंख्यक सुन्नी समुदाय से एक भी नाम शामिल नहीं है। महिलाओं के प्रतिनिधित्व की भी भारी कमी है। मंत्रियों की औसत उम्र 55 साल है, जबकि उन्होंने वादा किया था कि वे अपनी कैबिनेट में युवाओं को जगह देंगे। इस वक्त मैं अपडेट कर दूं आपको, मसूद पेज़ेश्कियन ने राष्ट्रपति की कुर्सी ऐसे समय में संभाली है जब पूरा मध्य पूर्व तनाव से गुजर रहा है। इसके अलावा ईरान के अंदर भी आर्थिक और मानवाधिकार संकट अपने चरम पर है।